बिहार के कटिहार में घोडी पर चड़कर शपत ग्रहन करने पहुँचे मुखिया अपने शेत्र में चर्चा का विशे बन गए हैं दरसल जिले के मनिहारी प्रखंड में दक्षिन कांटा कोस के नम रिर्वाचित मुखिया शरीफुल उर्फ धोनी शुकरवार को घोडी पर चड़कर शपत ग्रहन करने के लिए प्रखंड मुखिया ले पहुँचे वहीं मुखिया को देखने के लिए सैक्ड़ों की संख्या में लोग प्रखंड परिसर में जमा हो गए दोनी समाज सेवी के रूप में काफी चर्चित हैं दोनी से जब इस बारे में कुछ पूछा गया तो उन्होंने क्या कुछ कहा आप भी सुनिये यह निश्ची तोर पर एक संदेश और भी पंचायत को जाता है या और समाज को जाता है कि देखिए निर्विरोध जो है मतलब की उप मुखिया चुनना या उप सर्पन चुनना यह बहुत सुभागया वाला बात है और हम लोग एक संद मतलब की परिबार के जैसा अपना पंचायत का जो है कि विकास कारन जो सोच है वो अच्छा रहेगा उसमें कोई कि किंदू परंदू नहीं रहेगा और हमें लगा कि यह होना चाहिए निर्विरोध होना चाहिए आपको बता दें कि पंचायत चुनाव में शरीफुल उर्फधोनी ने 775 मतों से पूर मुखिया मुरलीधर यादव को पराजित किया था वहीं दक्षणी काटा कोस पंचायत की विशेशता ये रही है कि मुखिया शरीफुल उर्फधोनी के नितुत में प्रखंड मुख्याले में निर्वाचन पदाधिकारी के समक्ष निर्विरोध उप मुखिया एं उप सर्पंच का चैन किया गया उप मुखिया पदपर गंगाराम सिंग को निर्विरोध निर्वाचित किया गया वहीं उप सर्पंच पदपर भी महम्मद सज्जाद को निर्विरोध निर्वाचित घोचित किया गया झाल झाल